Most eligible का क्या अर्थ होता है या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Most eligible का अर्थ होता है जो सबसे ज़्यादा एलिजिबल होता है उसे हम Most eligible कहते हैं, यानी कि जो सबसे योग्य हो उसको हम Most eligible कहते हैं। यानी कि most eligible refers to individuals who are considered highly suitable और desirable, often in the context of relationships or marriage. It indicates that the person possesses qualities that make them an attractive choice as a partner or spouse. यानी कि किसी को भी Most eligible हम तब कहते हैं जब उसे हर कोई जो है उसको अपने स्पाउस के रूप में सबसे योग्य समझे। यानी कि कोई लड़का या लड़की किसी दूसरे लड़के या लड़की को ऐसा मानता है कि वो उसका वर या वधू बनने के लिए सबसे योग्य है, तो उसको हम Most eligible कहते हैं। इसके लिए कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं जिन्हें आप पढ़ सकते हैं और इसको और अच्छे से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।